तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों को मालूम होगा, जो आप लोगों का भूचाल सीरीज़ चल रहा है, यानी कि टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से तीन सौ अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भूचाल सीरीज़, उसका पार्ट टू है, जिसमें हम लोग इस वीडियो में भी पार्ट टू में भी बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। और इसी तरह आप लोगों को पार्ट थ्री पार्ट फोर मिलता रहेगा और हर पार्ट की वीडियो में मैं आप लोगों को बीस बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराऊंगी और इस तरह हम लोग तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। और हाँ, ध्यान रहे, मैं इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं डाली हूँ, ऑप्शन हटा दी हूँ। सिर्फ जो सही ऑप्शन है ना, चार ऑप्शन दिया जाता है तो तीन ऑप्शन जो रॉन्ग होता है, गलत, उसको हटा दी और जो सही ऑप्शन है, सही आंसर, उसको मैं रख दी। मतलब क्वेश्चन है और फिर आंसर है, सही आंसर सही ऑप्शन, फिर क्वेश्चन है, सही विकल्प है। मतलब ऑप्शन में कुछ भी हो, सही वही होगा जो मैं आप लोग को बताऊँगी, ठीक है। वो आंसर आप लोग को जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे दे उसको आप लोग को टिक कर देना है। तो इस तरह है क्वेश्चन, फिर उसका सही ऑप्शन, फिर क्वेश्चन, फिर उसका सही आंसर, ठीक है। तो इस तरह है। तो चलिए हर एक क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझना है और उसका आंसर याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए सवाल नंबर ट्वेंटी वन है। अच्छा ट्वेंटी वन क्यों? क्योंकि पार्ट वन के वीडियो में हम लोग ऑलरेडी ट्वेंटी यानी कि बीस क्वेश्चन कर चुके हैं। Class tenth Urdu objective question का ये जो भूचाल सीरीज़ चल रहा है ना, इसका पार्ट वन के वीडियो में हम लोग ऑलरेडी बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर चुके हैं। अब ये पार्ट टू है तो इसमें हम लोग इक्कीसवें क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं। तो सवाल नंबर इक्कीस है कि फ़रार किसका अफसाना है, यानी कि फ़रार नाम का ये जो चैप्टर है ना, अफसाना कहानी, ये किसका लिखा हुआ अफसाना है, किसका लिखा हुआ कहानी है? तो वो है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का लिखा हुआ ये अफसाना फ़रार, ठीक। तो राइट आंसर जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन लिखा हुआ दिखाई दे उसको आप लोगों को टिक कर देना है जब ये क्वेश्चन पूछे तो फ़रार किसका अफसाना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी टू है कि अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार कौन है, यानी कि ये जो कहानी है फ़रार, इस कहानी का मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर जिस पर कहानी लिखी गई है वह कौन है, तो वो है महमूद, ठीक है। तो आप लोग को जिस भी ऑप्शन में महमूद लिखा हुआ दिखाई देगा ना, उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, वो हो जाएगा आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी थ्री है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? तो दस जुलाई, ये जो दस है ना इधर आ जाएगा, दस जुलाई उन्नीस सौ दस ईस्वी को डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई थी? तो पटना शहर में हुई थी, तो ये हो जाएगा आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी फाइव है कि मोहसिन साहब के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद रशीद। ये भी आप लोगों के एग्ज़ाम में कितना बार पूछा जा चुका है, ये हो जाता है आप लोगों का V V I, very very important.
मतलब आप लोग के एग्ज़ाम में ये चार पांच बार तो पूछा जा चुका है, तो इसको आप लोगों को याद रखना है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम है सैयद मोहम्मद रशीद। और ये क्वेश्चन अगर पूछता है तो ऑप्शन में जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे सैयद मोहम्मद रशीद, उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन किस के प्रोफेसर थे? मतलब सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है ना किस सब्जेक्ट के वो प्रोफेसर थे, यही आप लोग को बताना है। तो वो थे नफ्सियात के। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ? तो दो हज़ार दो में हुआ था डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी एट कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे, यानी कि उनको किस सब्जेक्ट किस टॉपिक पर ज़्यादा महारत हासिल थी, तो वो था नफ्सियात। आगे बढ़ते हैं, ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी, तो अगर आप लोग पढ़े हैं तो ये हर एक चीज़ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, एक भी कंफ्यूजन नहीं होगा आप लोगों के पास, ठीक, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी नाइन है कि नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? नफ्सियाती ज़ाविये के राइटर का नाम क्या है? तो वो है सैयद मोहम्मद मोहसिन। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थ्री ज़ीरो थर्टी कि मोहम्मद मोहसिन के, एक मिनट, ये थोड़ा मिस टाइप हो गया है, यहाँ पर कुछ और रहना चाहिए, सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी यहाँ पर होना चाहिए, हाँ अफसानवी, ये गलत हो गया है, यहाँ पर क्या रहना चाहिए, ये अफसानवी रहना चाहिए। अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है? तो यानी कि कहानी के किताब का नाम क्या है सैयद मोहम्मद मोहसिन का? तो उसका नाम है अनोखी मुस्कुराहट, जो कि सैयद मोहम्मद मोहसिन का लिखा हुआ कहानी का किताब है, ठीक है। तो ये भी आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहता है अनोखी मुस्कुराहट। तो ये भी क्वेश्चन आप लोग के लिए वी वी आई है, इसको याद कर लेना है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी वन कि सैयद मोहम्मद मोहसिन के एक शेरी मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि शेर व शायरी के किताब का नाम आप लोग को बताना है, तो उसका नाम है ज़ख्म के फूल। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी टू कि किस साल मोहम्मद मोहसिन अपनी अहलिया के साथ हज का फ़रीज़ा अदा किए, मतलब किस साल जो है ना सैयद मोहम्मद मोहसिन अपनी वाइफ के साथ हज करने गए थे, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी थ्री कि मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कहाँ हुआ, तो दिल्ली में हुआ था। ये भी क्वेश्चन आप लोगों को इम्पोर्टेंट समझते हुए याद रख लेना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, मोहम्मद मोहसिन के कितने औलाद थे, तो तीन बेटे थे और चार बेटियाँ थीं। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी फाइव कि महमूद आगे चलकर क्या बन गए, ठीक, तो वो डिप्टी कलेक्टर बन गया था। वो जो कहानी है ना फ़रार, फ़रार नाम के इस कहानी, इस अफसाना का जो मरकज़ी किरदार है महमूद, जिस पर कहानी लिखी गई है, तो महमूद जो है ना वो आगे चलकर क्या बन जाता है, डिप्टी कलेक्टर बन जाता है, जिसको मतलब महमूद जो है ना उसको औरतों से बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो ये आप लोग अगर कहानी पढ़े हैं, चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोग को हर एक चीज़ मालूम होगा। महमूद जो है ना आगे जाकर डिप्टी कलेक्टर बन जाता है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश क्या है? तो उन्नीस सौ इक्यावन में कमर जहाँ की पैदाइश हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी सेवन कि कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? तो समस्तीपुर ज़िला से कमर जहाँ का ताल्लुक है, संबंध है। आगे बढ़ते हैं, थर्टी एट नंबर सवाल कि कमर जहाँ के वालिद का नाम क्या है, यानी कि पिताजी का, तो उनका नाम है सैयद अताउल हक। ये भी क्वेश्चन वी वी आई लगा लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कमर जहाँ के वालिद यानी कि पिताजी का नाम है सैयद अताउल हक। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टी नाइन कि कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है? तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर फोर ज़ीरो फोर्टी जो कि लास्ट सवाल है कि पटना यूनिवर्सिटी से कमर जहाँ ने किस सब्जेक्ट में एम ए और पी एच डी किया? तो वो किए थे उर्दू में, उर्दू सब्जेक्ट में वो एम ए और पी एच डी किए थे। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब।
तो आज के इस वीडियो में हम लोग बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और इसी तरह आप लोग को अगला पार्ट का भी वीडियो मिलता रहेगा, बस आप लोग को वेट करना है। ठीक, तो अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है ना तो फटाफट शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दें। और हाँ, वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो फटाफट लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले फटाफट अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।